इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि जो RNN होता है वो क्या चीज़ है, यानी कि Recurrent Neural Networks क्या होते हैं। थ्योरेटिकली हम इसको पहले देखेंगे, फिर इसकी की टर्म्स देखेंगे वन बाय वन कि कौन कौन सी की टर्म्स होती हैं, और इसका फिर बैकग्राउंड चेक करेंगे कि किस तरीके से ये बनता है, एंड एट द एंड हम इसके थ्योरेटिकल बैकग्राउंड को समझते हुए एक Neural Network को ड्रॉ करें। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं Recurrent Neural Network क्या होता है। तो आज थोड़ा सा इंटरेक्टिव वे में हम पढ़ेंगे, मैं पहले बता देता हूँ। मैं पढ़ाते पढ़ाते बीच में से क्वेश्चन भी किया करूँगा आपसे, तो आप उसको सर्च भी किया करेंगे और साथ मिलके हम उस कॉन्सेप्ट को क्लियर भी किया करेंगे। रीज़न ये है कि पिछले एक दो दिनों के एक्सपीरियंस से ये लग रहा है कि जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ, आप में से काफ़ी लोग जो होते हैं ना, वो या तो उनको ज़्यादा समझ आ रही होती है तो या तो बिल्कुल ही उनका जो कॉन्सेप्ट है वो इधर उधर हो जाता है and then they are like cut off from the topic. तो आज हम थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से लेके चलेंगे ताकि हमें समझ आए कि Recurrent Neural Networks क्या होते हैं, और जब आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे then you can write down in the chat which will help us in understanding in a better way. ठीक है जी, तो ये स्ट्रेटजी मैंने इसी वजह से रखी है। स्क्रीन आपके सामने नजर आ रही होगी आपको। आज का लेक्चर कदरे छोटा होगा क्योंकि इसके बाद आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट होगी, वो आपने करनी है सेल्फ बेस पे, और Recurrent Neural Network के ऊपर एक आपने Neural Network खुद से भी ड्रॉ करना है। सो मैं आपको पहले बता रहा हूँ, आज आपको जल्दी फ्री कर दिया जाएगा फ्रॉम द क्लास, लेकिन एट द एंड हम इसको आ, खुद से क्रिएट करेंगे। सो आपका पर्सनल जो होमवर्क जिसे आप कह लें सिंपली, जो बच्चों का होता है, वो थोड़ा सा होगा। So we will see now. RNN नाम आपने पहले भी सुना है, this means recurrent neural network. ठीक है, Recurrent Neural Networks, इन्हें हम RNN बोलते हैं, RNN बोलते हैं। ठीक है, Neural Network हम जब से पढ़ रहे हैं, आपने कुछ चीजें नोट की होंगी, जब भी हम कोई Neural Network को पढ़ते हैं तो उसके अंदर न्यूरॉन्स का अमल दखल बहुत होता है और इनपुट और आउटपुट लेयर जरूर होती है। ठीक है, तो इसमें भी आपके पास इनपुट एंड आउटपुट जरूर होगी। जो मेन चेंजेस आती हैं इनपुट और आउटपुट लेयर्स के बाद, वो आती हैं हिडन लेयर्स में, कि डेटा कैसे परसीव्ड किया जा रहा है डेटा, ठीक है, और हिडन लेयर्स के कैसे असरअंदाज हो रहा है। अच्छा, Recurrent Neural Network को अगर मैं पढ़ाने से पहले आपको इसकी दो मेजर एप्लीकेशंस बताऊं तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होगा कि ये टाइम सीरीज का डेटा अगर आप देखें, टाइम सीरीज एनालिसिस, यानी कि ऐसा डेटा जिसके अंदर टाइम इन्वॉल्व हो, तो Recurrent Neural Network actually can analyse that data, time series का डेटा। ठीक है, एंड देन एक और किस्म का डेटा होता है जिसको हम सीक्वेंशियल डेटा बोलते हैं।
जिसमें सीक्वेंस मैटर करती है। टाइम सीरीज का डेटे के अंदर टाइम मैटर करता है। हमने अभी तक एक डेटा टाइप नहीं देखी which is date and time, ठीक है, डेट या डेट टाइम इसे बोला जाता है। इसमें क्या होता है, आपके पास एक डेटा फ्रेम होता है, वो जो आपके पास सारे के सारे इंस्टेंसेस आ रहे होते हैं ना, उनका टाइम स्टैम्प कैलकुलेट कर रहा होता है। मतलब उस वक्त टाइम क्या था जब ये डेटा कलेक्ट किया गया। से फॉर एग्जाम्पल 9 बजे की खबरें, 10 बजे की खबरें, 11 बजे की खबरें, उसमें अगर फैसलाबाद का टेम्परेचर 52 डिग्री, 30 डिग्री, 35 डिग्री आ रहा है तो दैट मीन्स कि वहां पे टाइम जो है खबरों का आप बता सकते हैं साथ में। यानी कि अगर आप ये कहें कि पूरे दिन में टेम्परेचर हमारा रहा है, फॉर एग्जाम्पल पूरे दिन का टेम्परेचर आज अगर मैं देखूं तो 31 डिग्री लगा लें, डिग्री सेल्सियस पूरे दिन का टेम्परेचर है। It doesn't make any sense अगर आप गौर करें। कैसे, सुबह सुबह आपका टेम्परेचर थोड़ा कम होता है, ठीक है, फिर दोपहर को पीक पे जाता है तो टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है, फिर जब रात को वापस आता है तो ठंड हो जाती है दोबारा से। सो, हमारे पास एक मीन टेम्परेचर होता है, एक मिनिमम होता है और एक मैक्सिमम होता है, ऐसे ही है। अब ये कब पता चलेगा कि मिनिमम कब है, मैक्सिमम कब है और मीन कब है? इन चीजों को देखने के लिए हमें वहां पे टाइम को देखना पड़ेगा कि किस वक्त कौन सा टेम्परेचर है, ठीक है। सेकेंडली हम ये भी बता सकते हैं कि पूरे दिन में जो टेम्परेचर रेंज करता है वो 6 डिग्री से लेके 30 डिग्री तक जा सकता है। I am just giving you an example, literal ना ले लीजिएगा इसे। तो ये मैं एक रेंज बता रहा हूं कि पूरे दिन की रेंज है, इसमें टाइम इन्वॉल्व ना भी हो तो हमें पता है कि 6 से 30 जा सकता है, भाई रेंज है। मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर जब हम देखते हैं ना, कभी भी आपने वेदर की ऐप देखी हो तो उसमें आ रहा होता है। अब अगर मैं ये कहूं कि 7 डिग्री टेम्परेचर था आज, तो साथ में टाइम बताना जरूरी है। इसी तरीके से आपका टाइम मैटर करता है, किसे कैसे, मैं आपको एक और मिसाल दे देता हूं। आज डॉलर की पीकेआर से प्राइस कितनी है? मैंने थोड़ी देर पहले देखी थी दो सौ छियासी इशारिया तीन समथिंग थी गूगल के ऊपर, डॉलर टू पीकेआर, यूएसडी टू पीकेआर। ये है आज की प्राइस। टाइम मेरे पास जो उस वक्त आ रहा होगा वो डेटा हो या आज का डेटा हो, तो ये 7 जून की बात हो रही है 2023, ठीक है। अब कल क्या होगी, दैट इज फ्यूचर। तो जब हम टाइम सीरीज के डेटा को कल की बात करके मैं फ्यूचर का बताऊंगा तो क्या हम इसे प्रेडिक्शन कह सकते हैं?
नहीं, इसको हम फोरकास्ट कहते हैं। तो टर्म्स थोड़ी सी सीधी कर लें यहाँ पे। जब हमने टाइम सीरीज की बेस पे फ्यूचर में प्रिडिक्शन करनी है, उसके लिए एक स्पेसिफिक वर्ड है, इसको बोलते हैं फ्यूचर की, यानी कि इसे कहते हैं फोरकास्ट। फ्यूचर प्रिडिक्शन को हम फोरकास्ट बोल रहे हैं यहाँ पे। तो कहते हैं ना वेदर फोरकास्ट, कभी ये हुआ कि वेदर प्रिडिक्शन नहीं, फोरकास्ट। क्यों? उसके साथ टाइम का सीगा मैं बोलूंगा, urdu में अगर हम बात करें तो टाइम का सीगा आ जाएगा। चलें, ठीक हो गया। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, यूएसडी की प्राइस आज है सात छह, ये है दो सौ छियासी समथिंग मेरे पास जो आई। अब अगर मैं पिछली डेट्स की देखूं, छह जून की देखूं, तो ये हो सकती थी टू एटी फाइव समथिंग, ठीक है। फिर अगली मैं अगर देखूं पांच जून की, मतलब मैं एक, एक, एक दिन पीछे जा रहा हूं, तो मेरे पास टू एटी फोर होगी, ठीक है, three something like this. Recurrent neural network की एक खासियत है, वो क्या खासियत है? इनकी याददाश्त। जो पहले एक काम हो चुका होता है ये उसे कुछ देर के लिए याद भी रखते हैं, ठीक है। तो Recurrent Neural Network के अंदर याददाश्त यानी कि मेमोरी बड़ी मैटर करती है। ये बात सिर्फ याद रखने के लिए अभी मैं आपको बता रहा हूँ टर्म्स, जो की टर्म्स हमने Recurrent Neural Network के अंदर यूज करनी, ठीक है। अब इसकी एप्लीकेशन एक तो मैंने बता दी आपको टाइम सीरीज के डेटा की, दूसरी सीक्वेंशियल डेटा की, ठीक है। और ये किस बेस पे करता है मैंने आपको बताया, सीक्वेंस याद होगी तो उसको एनालाइज करेगा ना। सीक्वेंस क्या होती है? अब मुझे टेंसेस अगर याद है, my name is Mohammad Ammar Tufail, this is a kind of grammatically pronounce sentence जो मुझे पता है कि ये ठीक है, ये सीक्वेंस में बोला जा रहा है, मैंने कहीं पे याद किया है तो मुझे सीक्वेंस का पता है, ठीक है। या डेटा के अंदर कोई चीज ऐसी थी जो जोड़ तोड़ करके एक सीक्वेंस के अंदर आ रही है। For example natural language processing जब हम करते हैं, ठीक है, तो वो सेंटेंस जब बन रहे होते हैं तो सीक्वेंस होती है ना उसके अंदर। एक तो वो हो गया सीक्वेंस का डेटा। इसके अलावा आपकी स्पीच रिकग्निशन का डेटा, सीक्वेंस के कई डेटा निकलते हैं। अब यहाँ पे आपका प्रैक्टिस सेशन आता है, आप प्लीज जरा दो मिनट लें, गूगल पे सर्च करें कि सीक्वेंस डेटा कितनी टाइप का होता है, यानी कि सीक्वेंशियल डेटा की टाइप्स कितनी है, कौन कौन सा सीक्वेंशियल डेटा होता है। जी टेंशन ना लें, आपको कोई मॉनिटर नहीं कर रहा, सिर्फ आप अपनी तसल्ली के लिए एक दफा देख लें, बता तो मैंने देना ही है आप। सीक्वेंशियल डेटा जरा गौर कीजिएगा, sequential data to be used in RNN.
लकीर के फकीर ना बनिएगा, अपने मैसेजेस ज़रा गौर से देखिएगा, जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं टेक्स्ट की, डेटा की, वो डेटा और चीज़ है, डेटा की फॉर्म स्ट्रक्चर होना और चीज़ है। हमने बात करनी है sequential data types to be used in RNN, तो आपको सही आंसर मिलेगा। टूल हमारे पास है ऑब्वियसली, लेकिन हमें एनालाइज करने का पता होना चाहिए। मैं पाइथन प्रोग्रामिंग की बात नहीं कर रहा, हम प्रोग्रामिंग की तरफ अभी गए ही नहीं है, हम सिर्फ मॉडल को देख रहे हैं कि कैसे काम करते हैं। अच्छा जी, आपका ऑडियो का डेटा सीक्वेंस में होता है ना, अगर आप गौर करें। चले मैं आप बात कर रहा हूं, मुझे एक मिनट के लिए आप अगर रिकॉर्ड करते हैं फॉर एग्जांपल, या मैं खुद को कर रहा हूं, तो जहां से मेरा टाइम स्टार्ट हुआ वो मेरा टाइम स्टैम्प था वन सेकेंड, दूसरे पे दूसरा सेकंड, तीसरे पे तीसरा सेकंड, चौथे पे चौथा सेकंड, पांचवें पे पांचवा सेकंड, एंड देन सिक्सटी सेकंड की रिकॉर्डिंग एक मिनट की रिकॉर्डिंग कहलाती है। इसका मतलब ये हुआ कि ऑडियो को अगर हम एनालाइज करते हैं बेस्ड ऑन द सीक्वेंस, जो सीक्वेंस रिकॉर्डिंग के मध्यम में आ गई है हमारे पास, टाइम की बेस पे ही मैं कुछ बोल रहा हूं ना, मतलब हमारी क्लास स्टार्ट हुई है नाइन फोर्टी फाइव पे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि तब हमने बोलना स्टार्ट किया, दो घंटे, एक घंटा, डेढ़ घंटा, जितनी भी देर होगी वो टाइम स्टैम्प साथ लगती जाएंगी। नहीं यकीन आता तो आप रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा बाद में, तो हर टाइम पे कुछ ना कुछ मैंने बोला होता है। अगर एक और चीज जो मैंने लिटरली जानबूझ के बोली है यहाँ पे, मैंने डॉलर की प्राइस सात जून दो हज़ार तेईस की बोली है, ठीक है, और मैंने तारीख भी बोली। अगर आप पंद्रह दिन बाद भी ये वीडियो देखेंगे आपको पता होगा कि ये डेटा दो हज़ार, दो हज़ार तेईस की छः सात जून का दो सौ छियासी इशारिया तीन डॉलर है प्राइस, तो टाइम स्टैम्प वहां पे आ गई। अब इसी तरीके से वीडियो का डेटा, उसके अंदर भी तो टाइम होता है ना, कभी तो किसी टाइम पे रिकॉर्ड की गई है ना वो, क्योंकि वो फ्रेम्स पर सेकंड, उसमें भी टाइम इन्वॉल्व है, ठीक है, और साथ में वो सेकंड कितने हो गए हैं उसमें भी टाइम इन्वॉल्व है। अब इससे अगली चीज, हमारे पास टेक्स्ट का डेटा, वीडियो का डेटा, ऑडियो का डेटा, आपके टाइम सीरीज का डिफरेंट किस्म का डेटा, फॉर एग्जांपल जो सेंसर्स की बेस पे आप रिकॉर्ड करते हैं जिसमें ओरिजिनली डेट एंड टाइम की सीरीज होती है, वो डेटा जिसके अंदर मेमोरी काउंट हो, यानी कि थोड़ा सा पिछला याद रखना पड़े एक एल्गोरिथम को to perform its own operations and to predict the future ones.
समझ रहे हैं बात को कि डेटा को थोड़ा सा याद भी रखे और आगे भी चले। अगर मैं इसको थोड़ा सा आपको बताऊं तो आपको समझ कैसे आएगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम इसकी एक छोटी सी एग्जांपल देखते हैं। हमारे पास इस तरीके से अगर एक न्यूरॉन है, मैं एक न्यूरॉन की बेस पे आपको समझा रहा हूं। इस न्यूरॉन ने पीछे से इनपुट लेनी होती है डेटा की, ठीक है। डेटा की इनपुट तो इसके पास आ गई, वो इनपुट न्यूरॉन भी हो सकता है, अनदर हिडन लेयर भी हो सकती है। इसने इसको इंफॉर्मेशन दे दी डेटा की, साथ में ये थोड़ा सा पिछले की आउटपुट भी आगे लेके आएगा, यानी कि मेमोरी ऑफ ऑपरेशन, कि उसमें कौन से प्रोसीजर्स चल रहे थे, ठीक है। यही वो याददाश्त है जो इसके साथ आएगी। फिर ये अपने प्रोसीजर्स भी परफॉर्म करेगा और अगले को भी थोड़ी सी मेमोरी फ्राहम करेगा अलॉन्ग साइड द डेटा। तो ये इस वजह से इसके अंदर मेमोरी इंपॉर्टेंट होती है। इसकी मिसाल मैं अगेन वही चीज लेता हूं। अगर एक एनिमेशन ड्रॉ की जाए, ये वाला बॉल है हवा के अंदर, दूसरे सेकंड में यहाँ पे आया, तीसरे पे यहाँ पे आया, चौथे पे यहाँ पे आया, ये एक जमीन है, यहाँ से टकराया। तो अगर आप इसको देखें तो यहाँ पे टाइम इन्वॉल्व है, पिछले लम्हे यहाँ पे था, फिर बॉल आगे आ गया। बॉल को और बाकी चीजों को पता है कि इसकी मेन हाइट यहाँ पे थी, यहाँ से फेंका गया है बॉल, ठीक है। And then when it strikes to the ground, तब भी हमारे पास टाइम है और ये भी पता है कि वो हाइट से फेंका गया था, फिर ये नीचे वाली हाइट पे आया, फिर नीचे वाली हाइट पे आया, टकराने से पहले इसके पास कुछ एनर्जी थी, अगर फिजिक्स की जुबान में बात करें, मतलब हवा में था टकराने से पहले। तो जब टकराया उसके बाद क्या हुआ, टकराने के बाद उसकी एनर्जी ट्रांसफर हो गई and it goes beyond the data. तो अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से मोशन ग्राफिक्स का डेटा भी आता है, then you can also analyse that data here. और इसी के अगर वीडियो क्लिप बनाया जाए तो अक्सर औकात आप देख नहीं रहे होते कि एक फ्रेम पीछे करना, एक फ्रेम आगे करना, जब वेब कैम्स की वीडियोस आपके पास आ रही होती हैं, तो वो जो आप एक एनालिसिस कर रहे होते हैं वो बेसिकली रिकरेंट की एक टाइप है, लेकिन आपके दिमाग में चल रही है वो। एक फ्रेम पीछे जाए क्या हुआ था, अच्छा एक फ्रेम आगे जाए क्या हुआ था, तो इस तरीके से ये चलता है काम। अब इसकी कुछ टर्म्स मैं पहले आपको बताता हूँ, फिर उसको और भी अच्छे तरीके से हम परफॉर्म करके देखते हैं कि होता क्या है रिकरेंट के अंदर। बेसिकली ये एनालिसिस होता है टाइम सीरीज के लिए, सिक्वेंशियल डेटा के लिए, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और इसके अंदर मेमोरी इन्वॉल्व होती है। ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं, टाइम, टाइम सीरीज मैंने आपको बोला, सीक्वेंस एंड मेमोरी, ये तीन चीजें इसके अंदर आपने याद रखनी है, ठीक है जी। अब स्टार्ट करते हैं कि कैसे चलता है। सबसे पहली की टर्म जो इसमें मैं लिखूंगा वो है सीक्वेंस। सीक्वेंस क्या होती है?
अगर कोई चीज, चलो मैं आपको स्टार्ट करवाता हूं, ऑर्डिनल क्या था, ऑर्डिनल डेटा टाइप क्या थी हमारे पास, फर्स्ट सेकंड थर्ड, जिसमें एक ऑर्डर था, ठीक है, ये एक ऑर्डर था ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड। इसी तरीके से आपके पास अगर नंबर्स हों, स्ट्रिंग्स हों, करैक्टर्स हों, कुछ भी हो, और ये सारे का सारा डेटा एक ऑर्डर में हो, एक ऑर्डर में हो सारे का सारा डेटा, तो वो आपकी एक सीक्वेंस कहलाती है, ठीक है। For example my name is Ammar, तो ये एक सीक्वेंस है। अगर किसी को नहीं पता तो अंग्रेजी जब स्टार्ट की जाती है, my name, subject, helping verb, फिर आगे उसका ऑब्जेक्ट आता होता है। सिंपल सेंटेंस की बात अगर की जाए तो हमारे पास एक सीक्वेंस है। अगर मैं इसी को लिखूं अमार नेम इज माई, तो ये जो मैंने चीज लिखी है इसमें सीक्वेंस बिल्कुल बेतरतीबी हो गई है, ठीक है, मतलब तर, तरतीब जो थी वो खराब हो गई है। तो इसका मतलब एक टेक्स्ट का डेटा तरतीब में हो सकता है। इसी तरीके से अगर हमारे पास टेक्स्ट के अलावा कोई और नंबर का डेटा है सीक्वेंस के साथ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ दस बारह पंद्रह सो ऑन सो फोर्थ, जिसका एक ऑर्डर नजर आ रहा है, वो भी एक सीक्वेंस होती है, ठीक है। इसकी एक और मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। अक्सर औकात हम रेंज बनाते हैं नंबर्स की, पाँच से पचास तक की रेंज बनानी है हमें, ठीक है, और पांच के फर्क से, तो ये क्या होगी, पांच दस एंड अंटिल पचास, आप पंद्रह बीस तीस चालीस, पंद्रह बीस पच्चीस तीस चालीस, पैंतीस चालीस पैंतालीस और पचास आप लिख देंगे। तो इस तरीके से ये रेंज जो है ये भी सीक्वेंस होती है। तो पहली की टर्म हमारे पास सीक्वेंस है जो एक ऑर्डर की फॉर्म में होती है, ठीक है। अब अगली चीज हम देखते हैं, हिडन स्टेट क्या होती है। यहाँ एक नया लफ्ज, नई तरतीब, हिडन स्टेट क्या होती है। आ, हम लेक्चर की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो डोंट वरी, ये लेक्चर अपलोड भी हो जाएगा। अगर आप आ, कुछ काफी लोग कह रहे हैं कि लाइव कर दें यूट्यूब पे, we will do that later on when we record this lecture, so don't worry about that. दूसरी है हिडन स्टेट। पहली हमारे पास सीक्वेंस एक टर्म आ गई जो इसके अंदर यूज होनी है, दूसरी है हिडन स्टेट। इसी को हम बोलते हैं याददाश्त, यानी कि मेमोरी, ठीक है। यही है वो मेमोरी जिसकी मैं बात कर रहा था। अब इसको हम डिफाइन करते हैं क्या होती है।
मेमोरी होती है आपकी याददाश्त। और अगर हम RNN की बात करें तो at each step in a sequence, at each step in a sequence, एक सीक्वेंस के हर एक स्टेप के अंदर RNN क्या करता है, अपडेट करता है हिडन स्टेट को, ठीक है। ये एक ऑपरेशन परफॉर्म होता है based on the current input plus previous hidden state. इसको मैंने पार्ट्स में इस वजह से तोड़ा है ताकि आपको इसको क्लियरली बता सकूं। मेमोरी होती है आपकी याद, ठीक है। RNN के अंदर कैसे परफॉर्म करती है हम देखते हैं। Each step of a sequence, यानी कि एक सीक्वेंस का ईच स्टेप। मैं दोबारा से अपनी सीक्वेंस लिखता हूं, माय नेम इज अमर, ठीक है। Each step of a sequence that RNN updates its hidden state, हर एक स्टेप के अंदर इसकी हिडन स्टेट अपडेट होती है। फॉर एग्जांपल ये नेम मैंने लिखा हुआ है, यहां पे इसकी हिडन स्टेट अपडेट होनी है, यानी कि इसकी मेमोरी अपडेट होनी है, जिसकी बेस पे इसका अगला भी डिसाइड होना है और इसका पीछे वाले की बेस पे इसका हिडन स्टेट जो है वो डिसाइड होनी है। फॉर एग्जाम्पल माई आ गया यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। सीक्वेंस हमें यह बताती है कि ये इसकी प्रीवियस हिडन स्टेट थी जिसके अंदर माई लिखा था, यानी कि मेरा, ठीक है। माई जो है वो प्रीवियस हिडन स्टेट है कि किसका नाम, वहां पे हिडन स्टेट में लिखा हुआ है मेरा नाम, तो यहाँ पे आप प्रीवियस हिडन स्टेट जो भी उसकी आती है उसको लेते हैं, कंसीडर करते हैं, और अपना करंट इनपुट कि यहाँ पे हमारी इनपुट क्या होगी। अब अगर ये सब्जेक्ट की इनपुट है तो जाहिर बात है यहाँ पे कोई चीज ऐसी सेंटेंस में आएगी जो माई के साथ अटैच होगी, ठीक है, और वो सब्जेक्ट जो होगा वो यहाँ पे लिखा जाएगा। For example previous hidden state थी माई और उसके साथ करंट इनपुट क्या है, सब्जेक्ट। अब हमने क्या करना है, इस हिडन स्टेट को अपडेट करना है।
इस हिडन स्टेट का मतलब क्या है, इसकी मेमोरी। तो हम कहेंगे नाम इसकी जो है वो मेमोरी है, और जहां पे ये जो हमारे पास इनपुट आएगी वो बेसिकली एन एम ई की शक्ल में आएगी। मतलब नाउन यहाँ पे क्या आ रहा है हमारा नेम की बेस पे कि हम क्या लिखने चाह रहे हैं, यहाँ पे नाम लिखना है या माई बैग लिखना है, ठीक है, दैट इज आवर डेटा। लेकिन जो लिखा गया है दैट इज आवर हिडन स्टेट, यानी कि मेमोरी। मतलब उस एक परफॉर्मेंस का आपकी याददाश्त से क्या ताल्लुक है। फॉर एग्जाम्पल इसकी एक और मिसाल मैं देता हूं, दो चार छह आठ दस। अब यहां पे हमारे पास चार है लिखा हुआ, ठीक है। पीछे से अगर मैं हिडन स्टेट चेक करूं तो क्या हिडन स्टेट यहां पे परफॉर्म हो रही है अगर मेमोरी को देखा जाए तो। टू ऐड हो रहा है ना, अगर आप गौर करें, प्लस टू एक हिडन स्टेट है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे प्लस टू ऐड हुआ, इसका इनपुट अब दो अगर है डेटा की बेस में तो इसका मतलब है यहां पे भी प्लस टू ऐड हुआ है, ठीक है। ये टू इसका इनपुट है, प्लस टू पिछली हिडन स्टेट है। अब यहां पे इसकी स्टेट भी अपडेट होनी है, दैट इज अगेन प्लस टू। क्यों? क्योंकि एक सीक्वेंस में चला आ रहा है। ये वाला डेटा जो है हिडन स्टेट और इनपुट की बेस पे इसकी करंट हिडन स्टेट जो है वो डिसाइड की जाती है, ठीक है। अब इसको न्यूरॉन की फॉर्म में भी हम देखेंगे, मतलब वो ऑपरेशन जो पिछली दफा परफॉर्म हुआ है उसकी बेस पे अगला ऑपरेशन डिसाइड करना, ठीक है। ये प्लस टू है, लेकिन जब हम आगे मूव करेंगे उसमें जाके ये चेंज भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दस के बाद अगर तेरह आ जाता तो पिछले की हिडन स्टेट थी प्लस टू, समझ रहे हैं। यहाँ पे जो डेटा है हमारे पास वो तकरीबन दस ये बन रहा था इनपुट डेटा, तो इसकी हिडन स्टेट कितनी होगी, प्लस थ्री की होगी, कि यहाँ पे तीन ऐड हो रहा है। पिछले ऑपरेशन में प्लस टू थी प्रीवियस हिडन स्टेट, इनपुट डेटा ये है, तो यहाँ पे पिछले की बेस पे अगर हमारे पास आउटपुट वैल्यू जो यहाँ पे आ रही है वो थर्टीन है, तो ये प्लस थ्री ऐड हो जाएगा, यानी कि करंट आपकी हिडन स्टेट या मेमोरी अपडेट हो जानी है, ठीक है। And that's not really simple. इसके लिए आपको न्यूरॉन को डिफरेंट किस्म के फंक्शंस देने पड़ते हैं जिसपे वो चेक करते हैं। ओके, इसको हम दोबारा वापस आके भी रिव्यू करते हैं। मैं अगली आपको टर्म पहले बता दूं, अनइनरोल्ड नेटवर्क कौन से होते हैं। इनरोल्ड नेटवर्क क्या होंगे? इनरोल बंदा स्कूल में करता है तो क्या करता है वहां पे?
सीखता है ना, एडमिशन होता है, और एडमिशन होता है तो स्कूल में जाके आप इनरोल करते हैं तो बाकी सभी के साथ इकट्ठे बैठ के सीखते हैं ना, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कहूँ नेटवर्क्स को अगर आप स्टूडेंट्स कह दें और इनरोल्ड जो हैं वो इकट्ठे बैठ के सीखने वाले, अनइनरोल्ड वो वाले स्टूडेंट जो सेपरेटली सीख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपके पास दो कीवर्ड्स आ जाएं, सेपरेट स्टूडेंट्स यानी कि सेपरेट नेटवर्क्स। अब इसको देखते हैं अनइनरोल्ड नेटवर्क्स क्या होते हैं। मैं यहाँ पे तीन चार आपको कीवर्ड्स की फॉर्म में बताता हूँ, फिर इसकी डेफिनेशन बताते हैं, बनाते हैं। ईच नोड किस चीज का, इनपुट का, हर एक नोड यानी कि इनपुट हमारे पास जितने भी नोड पड़े हैं, नोड या न्यूरॉन्स जो आपको पता है, जो मैंने बताया था स्ट्रक्चर के अंदर, उसका ईच नोड इनपुट हमारे पास क्या है, सीक्वेंस होगी, ठीक है। तो मैं सीक्वेंस इसके साथ ही लिख देता हूँ। सीक्वेंशियल डेटा के अंदर जो इनपुट है उसका ईच नोड जब हम उसको सेपरेटली डील करें, separately treated as an single input, तो उसको अनइनरोल्ड नेटवर्क हम बोलते हैं। अब इसमें क्या साइंस है अभी मैं आपको बताता हूं कि हमारे पास अगर ये एक नोड है और इसके अंदर हमारे पास एक इनपुट सीक्वेंस मौजूद है, ये बाकी नोड्स की निस्बत सेपरेटली आगे प्रोड्यूस की जाएगी, ये अलहदा से सेपरेटली आगे जाएगी, ये अलहदा से सेपरेटली आगे जाएगी, ठीक है। अनइनरोल्ड का मतलब है कि इकट्ठे ये आगे प्रोसीड नहीं होंगे, ये अकेले अकेले होंगे। सो ये कहां पे हम यूज करते हैं अनइनरोल्ड नेटवर्क? इसमें हम चेक ये करते हैं कि डेटा का फ्लो कैसा आ रहा है, यानी कि अगर हमारे पास सीक्वेंस के अंदर एक इनपुट और सारी की सारी इनपुट जो है वो पहले नोड से रिलेटेड है, और अगर वो सारी की सारी माई <coughs> आई या नेम से या इनिशियल सेंटेंसेस से स्टार्ट हो रही है, इनिशियल वर्ड्स इन सेंटेंस अगर मैं लिखूं, ठीक है, ये जो इनिशियल वर्ड्स हैं, मतलब जहाँ से सेंटेंस स्टार्ट होता है, अगर वो एक नोड से ही आ रहे हैं ना तो हम डेटा के फ्लो को काउंट कर सकते हैं इस तरीके से। और ये अनइनरोल्ड नेटवर्क जो है इस तरीके से हमें विजुअलाइज करने को हेल्प करते हैं कि सेपरेशन ऑफ डेटा हम किस तरीके से आगे लेके चल सकते हैं। और इसका मकसद ये होता है कि जब भी आपने पूरा सेंटेंस लेना है, आपका डेटा क्या है इसमें अगर गौर की जाए, ये पूरा सेंटेंस डेटा नहीं है, आप इसको तोड़ते हैं, माई अलहदा हो जाता है, नेम अलहदा हो जाता है, इज अलहदा हो जाता है, अम्मार अलहदा हो जाएगा। So you will separately deal all of them. तो जब अगर ये सेपरेट इनपुट हर एक सेपरेट नेटवर्क के थ्रू आगे मूव करेगी तो इसको अनइनरोल्ड नेटवर्क कहेंगे, और ये हमें डेटा का फ्लो चेक करने के लिए हेल्पफुल साबित होते हैं। और RNN के अंदर ये हम इन, इस टेक्निक को यूज करते हैं to separately check out the data type के किस तरीके से सारा का सारा डेटा जो हमारे पास आ रहा है। मेरी वीडियो क्यों रुक गई है? Just give me one second. ठीक हो गया। अच्छा जी, फिर अगली टर्म की तरफ चलते हैं। ये सारी चीजें आपको मैं दोबारा से करवाऊंगा जब हम अब RNN बनाएंगे। ये टर्म्स मैं इस वजह से बता रहा हूं ताकि it will make sense when we will construct RNN at the end. फिर अगली चीज है Backpropagation Through Time, BPTT। ठीक है, किस तरीके से बैक प्रोपेगेशन होती है थ्रू टाइम। इसका वही तरीका कार है जब आपको पता है हमारे पास एक आउटपुट आ गई है, ठीक है, इनपुट से हम चले थे, सेंटर में RNN वगैरह सारा कुछ न्यूरॉन्स थे, हमारे पास एक आउटपुट आ गई। अब आउटपुट को ओरिजिनल के साथ कंपेयर किया जाता है या आपके पास कोई स्टैंडर्ड होता है आप उसके साथ कंपेयर करते हैं, ठीक है, और उसकी बेस पे आप चेक करते हैं कि इसके लॉस क्या है, एक्यूरेसी क्या है, ऑप्टिमाइजर्स, वो सारी चीजें इसमें काउंट होती हैं। बैक प्रोपेगेशन क्या होती है, आप दोबारा से ये पीछे जाएं और यहाँ पे हर एक चीज की वेट्स, बायसेस वगैरह को रिकैलकुलेट करें, ठीक है, ये बैक प्रोपेगेशन है। थ्रू टाइम का मतलब क्या है, क्योंकि इस डेटा में टाइम चल रहा होता है और हम बैक प्रोपेगेशन भी थ्रू टाइम करते हैं और पूरे के पूरे डेटा को अनफोल्ड करते हैं बेस्ड ऑन द टाइम, और हमारे हर स्टेप में टाइम इन्वॉल्व होता है, इस वजह से इसको Backpropagation Through Time बोला जाता है, ठीक है। तो बैक प्रोपेगेशन है लेकिन इसके अंदर डेरिवेटिव की बेस पे नहीं होता, ये टाइम की बेस पे चलती है सारी back propagation. We will see that. इसके बाद हमारे पास वैनिशिंग ग्रेडियंट है।
वैनिशिंग ग्रेडियंट का मतलब सिंपली अगर हम एस फंक्शन को देखें जो हमने वहां पे वैनिशिंग ग्रेडियंट पढ़ा था, आपको पता है वहां पे क्या चीज थी हमारे पास कि जो एक्सट्रीम वैल्यूज हैं ये उसको प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा था, ऐसे ही है। यहां पे वैनिशिंग ग्रेडियंट क्या होगा भला कि इसकी जो मेमोरी है ना वो देर तक आबाद नहीं रहती, देर तक नहीं चलती, वैनिश कर जाती है, ठीक है। इस बात को आपने याद रखना है क्योंकि अगले मॉडल इसी बेस पे चलने हैं, सही है। इसके पीछे मैथमेटिक्स डिफरेंट है, but just to tell you कि वैनिशिंग ग्रेडियंट की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए रेलू में थी तो हमारे पास दूसरी किस्म की फंक्शन यूज कर लिए, लीकी रेलू आ गया और दूसरे आ गए थे, ठीक है। इसमें होगी तो हम दूसरे मॉडल्स को यूज करेंगे। फिर अगली चीज होती है एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट। एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट भी यही चीज है कि या तो डेटा आपका बहुत श्रिंक कर जाता है एट द एंड पे जाके, श्रिंक करेगा तो वो हमारे पास वैनिशिंग हो जाएगा ग्रेडियंट, यानी कि एट द एंड जाके आपका डेटा बहुत श्रिंक कर जाता है और आप उनमें ज्यादा फर्क नहीं कर पा सकते। और अगर एक्सप्लोड का मतलब है वही एंड पे जाके एक्सप्लोड कर जाएगा, बहुत ज्यादा फैल जाएगा, रायता फैल जाना जैसे होता है। और इसकी एग्जाम्पल को हम देखेंगे वैनिशिंग एंड एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट की, तो हमें फिर पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये काम करता है। एक और टर्म हमारे पास आती है गेटेड यूनिट्स। गेट का मतलब पता है क्या होता है? गेट का फंक्शन क्या होता है? एक गेट का, गेट का फंक्शन ये होता है कि आपकी घर की चार दीवारी को बाहर से सेपरेट करना, यानी कि आप जिसको अलाउ करें वो अंदर आ सके, जो ना अलाउ करें वो ना आ सके चीजें, ठीक है। तो यही चीज है। गेटेड यूनिट्स क्या होते हैं? ये वो वाले मेथड हैं जो आपके वैनिशिंग ग्रेडियंट और एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट को मिनिमाइज करने के लिए यूज किए जाते हैं। So we can say gated units are the method जो हम यूज करते हैं टू मिनिमाइज और to mitigate the issues related to vanishing और एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट, ठीक है।
उसको करेंगे रिजॉल्व। यहाँ पे दो एल्गोरिथम के मैं नाम लिखता हूं तो आपको याद आ जाएंगे। ये गेटेड यूनिट्स हैं ऑफ RNN, सब टाइप्स ऑफ RNN भी इन्हें कहा जा सकता है। पहला है LSTM, क्योंकि उसके अंदर प्रॉब्लम है तो हमने स्ट्रेटेजी ढूंढी मिटिगेट करने की वैनिशिंग या एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट को। पहली LSTM के थ्रू होती है और ये गेटेड यूनिट ही है जिसे हम लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी बोलते हैं, लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी। और दूसरा हमारे पास होता है ग्रू, GRU, गुरु, मैं इसे सीधा गुरु ही बोलूंगा, ठीक है। गेटेड, गेटेड ऊपर से आ गया। कौन सा एल्गोरिथम हम पढ़ रहे हैं जी? रिकरंट, आगे यूनिट्स। तो ये हमारे पास दो मेजर टाइप हैं, ठीक है। ये हमें अलाउ करती हैं कि किस चीज को याद रखना है एंड किस चीज को भूल जाना है। मैं इनको बोलता होता हूं कि ये RNN के साइकेट्रिस्ट हैं दोनों। ये बताते हैं कि भाई ये जो कर रहे हो गलत कर रहे हो। Opening and closing the traffic इसको आप कह सकते हैं। ट्रैफिक आपकी मेमोरीज हैं जो उसमें फंक्शंस परफॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। स्टोमेटा का फंक्शन पता है किसी को? अगर प्लांट्स को भी जानते हैं, वो जो पत्तों के नीचे होते हैं, कभी खुलते हैं कभी बंद होते हैं, और पौधा सांस लेता है फिर बंद हो जाते हैं। सो ये उसी तरीके से काम करते हैं, जिस चीज को अंदर आना होता है, किस चीज के अंदर, मेमोरी के अंदर, यानी कि हिडन स्टेट के अंदर जो चीजें रखनी होती है वो भी बताते हैं, जो नहीं रखनी होती वो भी बताते हैं। So they work as the gated units, ठीक है। तो LSTM और ग्रू इसके अंदर ही आएगा, इसके अलावा और भी हैं। फिर अगली चीज, एक बड़ी एक फनी टर्म इसके अंदर यूज होती है। आई नो कि मैं टर्म्स के साथ आपको जरा हिला रहा हूं इस वक्त, I know that, but you will feel comfortable in a minute, क्योंकि अब हम इसकी थ्योरी जब पढ़ेंगे आपको और भी समझ आएगी, क्योंकि थ्योरी ही सारी चीज है इसकी। इसको मैं बोलता हूँ टीचर फोर्सिंग, और ये वाकई में टर्म है, मेरी बात नहीं है ये। टीचर फोर्सिंग क्या होगी? मैंने बड़ी आला एग्जाम्पल अभी आपको दी थी। यहां पे zero plus two two, two plus two four, four plus two six, six plus two eight, eight plus two ten. यहां पे आगे हमारे पास आ गया थर्टीन। अगर पिछली मेमोरी की बेस पे ग्राउंड रियलिटीज को भूलते हुए यहां पे ten plus two is equal to twelve guess किया जाता, दिस वाज टीचर फोर्सिंग।
समझ रहे हैं बात को कि ग्राउंड रियलिटीज को भूल के पिछली मेमोरी की बेस पे अगर कोई ऑपरेशन परफॉर्म हो और वो गेस किया जाए कोई फाइनल आउटपुट, तो उसको हम टीचर फोर्सिंग कहते हैं। ठीक है, टीचर क्यों बोला जाता है इसको? क्योंकि पिछले डेटा से आप ट्रेंड सीखते आ रहे हैं, पीछे डेटा से ट्रेंड सीखते आ रहे हैं। और सुपरवाइज लर्निंग की मेन चीज ही ये है कि वहां पे सुपरवाइजर इन्वॉल्व होता है। अगर आप उसी को एज ए टीचर देख लें तो टीचर फोर्सिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको। ओके, अब यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं कि कैसे ये सब कुछ काम करता है, उसको बताने के लिए। हमने कितनी टर्म्स अभी तक देखी हैं, कोई यहाँ पे एनलिस्ट कर सकते हैं आप? अगर आपने साथ साथ नोट्स बनाए हैं, नहीं भी बनाए तो आप बता सकते हैं वैसे जितनी आपको याद है चैट के अंदर। Vanishing gradient, hidden state, unrolled network, BPTT, vanishing gradient आ गया, एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट आ गया आपके पास, मेमोरी आ गया, टीचर फोर्सिंग आ गया, LSTM है, LSRM नहीं है, इनरोल्ड आ गया, गेटेड यूनिट्स मैंने आपको बताया, लॉन्ग टर्म शॉर्ट मेमोरी बता दिया आपको, टीचर फोर्सिंग मैंने पढ़ा दिया। अब आप एक एक ऐसी डेफिनेशन RNN की लिख सकते हैं, या आप एक क्वेश्चन नेट से सर्च कर सकते हैं, what is the difference between simple neural network या feed forward neural network versus CNN versus RNN। Please, difference between CNN, RNN and simple neural network या feed forward neural network.
ठीक है जी, तो हमारे पास एक काजम भाई ने भेज दिया है, एक मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, तो दोनों को बारी बारी देखते हैं तो आपको ज़्यादा क्लियर होंगे चीज़ें हम किस तरीके से चलती हैं। पहले ये वाला देखते हैं हम। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें artificial neural network versus CNN जो कॉन्वोल्यूशनल Neural Network है, and the third one is RNN recurrent neural network, इन तीनों में फर्क क्या है? सबसे पहली चीज बेसिक्स में ये सिंपलेस्ट फॉर्म है एएनएन, ठीक है। इसको फीड फॉरवर्ड के अंदर भी हमने यूज किया था सिंपलेस्ट वे में, तो हम वो भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। सिंपलेस्ट से मतलब कि न्यूरॉन्स हैं, इनपुट है, हिडन है एंड देन आउटपुट है हमारे पास।
cnn के अंदर हमारे पास एक पॉपुलर नेटवर्क है और इसके अंदर थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन आ जाती है कॉन्वोल्यूशनल की और मैक्सिमम पूलिंग या मिनिमम पूलिंग या एवरेज पूलिंग की बेस पे, तो we can continue with that one. Then हमारे पास RNN है, the most advanced and complex neural network. इसका मतलब ये है कि RNN समझने के लिए आपको टाइम ज्यादा देना पड़ेगा सिंपली। तो मैं पहले इस वजह से बता रहा हूं क्योंकि आपकी बेस बन जाए कि क्या चीजें इसमें इन्वॉल्व हैं। कॉन्वोल्यूशनल Neural Network हमें समझ आ गया, एनएन आ गया, अब RNN पे हम ज्यादा फोकस कर रहे हैं। तो कॉम्प्लेक्स है ये पहले माइंड में रख लें। क्यों कॉम्प्लेक्स है? क्योंकि जो चीज यहाँ पे थी यहाँ पे भी थी, वो यहाँ पे टाइम के साथ इन एडिशन हम देख रहे हैं। देन स्ट्रक्चरल लेआउट की अगर बात करें, its simplicity comes from its feed forward nature, nature. Information flows in one direction usually, ठीक है, एक डायरेक्शन में मूव किया और फिर वापस आ गया, फिर मूव किया, फिर वापस आ गया, so on and so forth. यहाँ पे multiple layers of nodes including one or more convolutional layers attach होती हैं कॉन्वोल्यूशनल Neural Network में। यहाँ पे information flows in different direction which gives its memory and self learning feature, ठीक है, डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करती है इंफॉर्मेशन। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम Neural Network की हिडन लेयर को ड्रॉ कर रहे होंगे, एक ही साइड पे नहीं जा रही होगी information, sometimes it will be spreading into different directions as well. तो हम वो भी चेक करेंगे कि कैसे मूव करता है। देन डेटा टाइप की बात करें तो यहाँ पे टेबुलर या टेक्स्ट डेटा पे आर्टिफिशियल Neural Network काम करता है, ये इमेज डेटा पे cnn करता है और cnn की यही खासियत है कि ये इमेज डेटा के मैट्रिक्स को रिजॉल्व करके आउटपुट दे देता है। यहाँ पे सीक्वेंशियल डेटा होता है या सीक्वेंस का डेटा होता है जिसमें एक ऑर्डर हो, किसी भी एक नंबर का ऑर्डर हो, स्ट्रिंग का ऑर्डर हो या किसी भी और किस्म का ऑर्डर हो सकता है, वो यहाँ पे हम देखते हैं। अब चलते हैं आगे। कंप्लेक्सिटी किसकी ज्यादा है? Simple in contrast with other two models, considered more powerful than powerful than the other one, क्योंकि ये इमेजेस को करता है, लेकिन ये वाला क्या करता है, fewer features than CNN but powerful due to its self learning and memory potential. ये cnn से कम हैवी होगा लेकिन इसका जो पोटेंशियल है मेमोरी को लर्न करने का वो ज्यादा एक्यूरेट होगा। उससे क्या फायदा होगा? उससे हम सेंटेंस स्ट्रक्चर डेवलप कर सकते हैं, हम ऑडियो को बना सकते हैं, पिच को देख सकते हैं, डिफरेंट उतार चढ़ाव को देख सकते हैं, यानी कि हम सियाको सबाक देख के चलेंगे डेटा का, प्रीवियस डेटा भी और आगे वाला भी, कॉन्टेक्स्ट जिसे हम बोलते हैं। कॉन्टेक्स्ट अगर डेटा के अंदर फाइंड आउट हो जाए तो आप कुछ भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं ना। That's why this, this thing is more heavier than the other one. फिर फीचर्स कौन से इसके अंदर हैं और जो मतलब इसके जो एडवांटेजेस हैं बेसिकली, ये incomplete knowledge and high faulty, high fault data को टॉलरेट कर लेता है, ठीक है। मतलब ये कि अगर आपके पास मिसिंग वैल्यूज हो या आपके पास कुछ ऐसा हो जो आप कंप्यूटेबल नहीं समझते, ये उसको भी डील कर लेता है और आप उसका एक ट्रेंड बना के आपको दे देता है लॉस एंड एक्यूरेसी की बेस पे। यहाँ पे इमेजेस को एक्यूरेट चेक करता है क्लासिफिकेशन की बेस पे, ये मेमोरी एंड सेल्फ लर्निंग की बेस पे आगे चल रहा होता है। अच्छा जी, स्पेशल रिकग्निशन किसके अंदर होती है? सिर्फ cnn के अंदर। स्पेशल रिकग्निशन क्या होता है? बेस्ड ऑन द स्पेस।
स्पेस क्या होती, अगर आप गौर करें तो हमारे पास एक फिल्टर रन करता था मैट्रिक्स में, स्पेसिफिक पॉइंट पे जाके आंखें को डिटेक्ट करता था, उसको हम स्पेशल बोलते हैं। एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का डिस्टेंस मेंटेन करके उसको डिटेक्ट कर रहा था, ठीक है। वो सिर्फ कहाँ पे है, इसके अंदर, cnn के अंदर। रिकरेंट कनेक्शंस कहाँ पे होते हैं, सिर्फ RNN के अंदर। अब यहाँ पे जरा रिकरेंट कनेक्शंस को एक दफा देखें कि क्या होते हैं। रिकरेंट कनेक्शंस मैंने अभी आपको बताया, नाम डिफरेंट वे में आया, आपको समझ आ जाएगी। रिकरेंट कनेक्शंस, और फिर उसके बाद हम देखते हैं अगली चीजें। एक होता है करंट, एक रिकरेंट क्या हुआ, आपको मैंने स्टार्ट में बताया था कि एक न्यूरॉन से जब हम दूसरे न्यूरॉन की तरफ जाते हैं, हम पिछले न्यूरॉन से करंट देते हैं कितना आगे जा रहा है। वो जानबूझ के लफ्ज करंट यूज किया गया था, और अंग्रेजी में अगर आप किसी को सुनेंगे वो कहेंगे लाइट, लाइट अप करना एक न्यूरॉन को। रिकरेंट का मतलब क्या है कि एक दफा उसकी आउटपुट आ गई है, दोबारा से फेड करना उसी आउटपुट को, रिकरेंट करना यानी कि उसी आउटपुट को दोबारा से फेड करना ताकि उसकी वो मेमोरी में शुमार हो जाए। इसकी मैं अगर देसी मिसाल दूं तो आपको यही दूंगा कि जब आप किसी चीज को याद करते हैं, आप एक दफा गो थ्रू करके नहीं ना याद करते, याद करने का एक प्रोसीजर होता है, आप उसको एक या दो दफा दोहराते हैं। यानी कि मैं एक मिसाल देता हूं आपको, A apple, B ball, C for cat. अगर आपने एक दफा ही पढ़ा होता तो शायद याद ना होता, हमने कई दफा पढ़ा है तो याद हुआ है। तो याद करने के लिए एक सिक्वेंशियल चीज होती है कि या तो आप उसको बार बार नोट डाउन करें या आप उसको बार बार बोलें। तो Recurrent Neural Network क्या करते हैं, उस चीज की आउटपुट को दोबारा से फेड करते हैं ताकि वो रिकरेंट की बेस पे उनकी मेमोरी का पार्ट बन जाए। बेसिकली अगर इसको देसी वे में समझाऊं, बाकी इंशाल्लाह इसकी हम जब मैथमेटिक्स देखेंगे तो हमें और भी समझ आ जाएगी ये कैसे काम करते हैं। अच्छा जी, पहला हार्डवेयर डिपेंडेंस होती है उसकी पहले वाले में, दूसरे में लार्ज ट्रेनिंग डेटा रिक्वायर होता है cnn के अंदर। RNN के अंदर क्या होगा, slow and complex training and gradient concerns होते हैं इसमें, ये बहुत स्लो ट्रेन होगा। अगर किसी को नहीं पता तो आप, आपने स्टार्ट में देखा होगा चैट जीपीटी जब नया नया आया था, मैं ये नहीं कह रहा कि वो इससे बना, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, उसके अंदर आपको चीज लिखते थे ना, वो रुक रुक के परफॉर्मेंस दे रहा होता था और अक्सर औकात आपको टाइम ही नहीं मिलता था उसको चलाने का। और अगर आप उनके लॉग, लॉग बुक वगैरह देखें या वो आप उनकी अपडेट्स पढ़ें तो उन्होंने स्टार्ट में बोला था कि पता नहीं कितने मिलियन डॉलर्स वो खर्च कर रहे हैं सिर्फ सिस्टम के ऊपर मॉडल को एक्टिवेट करके लोगों तक पहुंचाने में। So it's a like billion dollar game अगर आप देखें तो। तो उसके पीछे रिसोर्सेज भी हैं, स्लो भी है, कम्प्लेक्स ट्रेनिंग भी है, एट द एंड उसके ग्रेडियंट के कंसर्न्स भी हैं, यानी कि वैनिशिंग ग्रेडियंट है या एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट है, उसके अंदर ये चीजें आ जाती हैं। फिर इसके यूजेस आपको पता है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग के लिए भी हैं, सेंटिमेंटल एनालिसिस के लिए भी और स्पीच रिकग्निशन के लिए भी RNN के, बाकी कंप्यूटर विजन और सिंपल प्रॉब्लम्स के लिए। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ जो डिफरेंट तीन फर्क है उनको देखते हैं। आर्किटेक्चर कैसा होता है, यहाँ पे सारी की सारी layers are fully connected and do not form a cycle, ठीक है। Data flows from one input to the output layer, ये सिंपली फुली कनेक्टेड लेयर्स इसके अंदर होती हैं, फीड फॉरवर्ड के अंदर अगर हम देखें या ANN के अंदर देखें। cnn के अंदर क्या होता है, layers from a feature hierarchy, ठीक है, फीचर की बेस पे हायरार्की बनती है उसकी। Each layer convolves its input and applies a non linear activation function on that. जैसे हम रेलू के अंदर एक एक्टिवेशन फंक्शन था, पीछे उसका डेटा था, वो उसको नॉन लीनियर में तरफ ले जाता था, फिर अगली चीज आती थी वो आगे नॉन लीनियर में चली जाती थी। सो हम एक्टिवेशन फंक्शन यूज कर रहे थे और उसकी हायरार्की को देख रहे थे। RNN के अंदर क्या होगा, layers are connected in a directed graph along temporal sequence. Temporal sequence ये मैंने आपको अभी बता के हटाऊं, सिर्फ ये एक टर्म है, इसको जरा चेक कीजिएगा। टेम्पोरल सीक्वेंस, टेम्पोरल सीक्वेंस, अगर मैं यहाँ पे इसको लुकअप भी करूं तो हमारे पास इस तरीके से आ जाते हैं, और ये कुछ और ही दे रहा है मुझे। This is not nice lookup thing. Time के बेस पे अगर कोई चीज हो तो उसे क्या बोला जाता है? अगर कोई चीज टाइम की बेस पे डिवाइडेड है उसे टेम्पोरल सीक्वेंस बोला जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमारे पास टेम्पोरल सीक्वेंस के थ्रू आपकी डायरेक्शन चेंज होती है कि किस टाइम की तरफ जाना उस साइड पे चला जाता है ग्राफ, फिर नीचे को, फिर ऊपर को, इस तरीके से मूव करते हैं आपके न्यूरॉन्स की डायरेक्शन। पहले में इनपुट से आउटपुट तक, दूसरे में आपकी हायरार्की होती है, तीसरे में आपका ग्राफ जो है वो डायरेक्टेड होता है based on the temporal sequence. इसी वजह से हमें डायनामिक बिहेवियर पता चलता है कि किस टाइम में क्या हो रहा है, ठीक है, या किस सीक्वेंस में क्या चल रहा है। और ये एक खासियत है इसी, अ, RNN की। अगर हम यूजेस मैंने आपको बता दिया, इनके तीन है, और डेटा भी हमने देख लिया। मेमोरी, इन दोनों में कोई मेमोरी नहीं है, तीसरे में मेमोरी है। Backpropagation Through Time ये करता है, यहाँ पे सिंपल बैक प्रोपेगेशन है। एंड देन हमारे पास स्पेशल इंफॉर्मेशन सिर्फ इन दोनों के अंदर है, यहाँ पे स्पेस की इंफॉर्मेशन नहीं होगी, ठीक है। Information explicitly mainly focused on sequences, ये सिर्फ सीक्वेंस की बेस पे होगा, स्पेस की बेस पे नहीं होगा। अच्छा, ये दो इसकी प्रॉब्लम्स है, मैंने आपको बता दी थी। यहाँ पे भी ये वाली प्रॉब्लम थी, बट यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि सिंपल RNN रिकरेंट लेयर्स की बेस पे LSTM और GRU के अंदर आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वही चीजें हैं जो हमने अभी देखी हैं। अब आपसे मेरा एक क्वेश्चन ये है, एक छोटी सी असाइनमेंट हम यहीं पे देखते हैं और इसको परफॉर्म करने की कोशिश करते हैं। कैन वी यूज इमेजेस का डेटा इन RNN और नॉट? चेक करें जरा एक दफा, फिर पता चलेगा। अगर आपको बनता है, आपको लगता है कि नहीं कर सकते, तो उसकी दलील बताइएगा क्यों नहीं, क्योंकि यहां पे लिखा है कि स्पेशल डेटा सिर्फ cnn में यूज हो सकता है, RNN में नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये हुआ कि RNN के अंदर सीक्वेंस की बेस पे डेटा को अगर एनालाइज किया जा सकता है तो स्पेस को भी अगर यूज करना हो तो हम कौन सा तरीका अपनाएंगे। मतलब ये यहाँ पे इमेज को क्लासिफाई आप कर रहे हैं, दैट्स फाइन। वीडियो को करना हो तो उसमें ऑडियो भी आ रहा है, आपकी इमेज भी आ रही है और टाइम स्टैम्प्स भी आ रही है। So what we can do to analyse that data, या हम खुद से उसका टाइम सीरीज का एनालिसिस करके एक एक पे cnn लगाएंगे या क्या करेंगे? सो दैट्स माय क्वेश्चन। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, आई नो दैट, लेकिन प्लीज इसे जरूर देखें जरा। इमेजेस के लिए RNN को यूज किया जा सकता है या नहीं, दैट्स माय क्वेश्चन। दलील के साथ बताइएगा, ऐसे नहीं। आज आपको एक मैं व्हाट्सएप स्टेटस देने वाला हूं और उसमें आपको RNN समझ आ जाना है। बेसिकली वीडियो को सीक्वेंस ऑफ इमेजेस बोला जाता है। तो अगर स्पेशली हम नहीं एनालाइज कर सकते तो क्या करेंगे उसमें, दैट्स माय क्वेश्चन। कोई नहीं, बाद में इसे देख लीजिएगा। व्हाट्सएप स्टेटस आप लिख लें अगर किसी ने लगाना हो। मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, like the neurons in RNN, like the neurons in RNN, I remember my past to define my future.
ठीक हो गया। इस एक लम्हे में अगर आप इसको अच्छे तरीके से सीख लेते हैं ना कि RNN के अंदर न्यूरॉन्स होते हैं, तो आपको समझ आ जाएगी कि इसने जो आगे प्रिडिक्ट करना है या स्पिट आउट करना है ना जिस न्यूरॉन ने, वो दो चीजों की बेस पे कर रहा है, एक तो अपनी करंट सिचुएशन और पिछली याददाश्त की बेस पे। ठीक है, तो ये एक, एक तरीकाकार है याद रखने का। वो कहते हैं ना अपनी गलतियों से सीखो, सो ये अपनी याददाश्त से सीख रहे हैं बेसिकली। चलें एक और आपको देता हूँ, ये मैं खुद नहीं बना रहा बाय द वे, मैं एडा कोई राइटर नहीं हूँ। I am using the potential of private chat GPT basically. आपको मैंने कल बताया था, तो उसे यूज करें। मैं इसको यहाँ पे लिख के बताता हूँ, आप इसको याद कर लीजिएगा, आपको और भी इसकी समझ आ जाएगी। Unlocking the patterns of life, ठीक है, unlocking the patterns of life one sequence at a time with RNN। अब इसमें क्या चीज है जी, RNN एक सीक्वेंस को एक टाइम में यूज करता है, तो आप अपनी लाइफ के पैटर्न्स की एक सीक्वेंस को, एक गुत्थी को एक टाइम में सुलझा लें तो वो भी RNN की तरह ही होगा। ठीक है, बेसिकली ये होता है कि एट अ टाइम एक काम करें, तो यहाँ पे भी एक सीक्वेंस एट अ टाइम यूज होती है। अब आपको एक और कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा अनइनरोल्ड नेटवर्क्स का, क्या ख्याल है? एट अ टाइम सेपरेटली चल रहे हैं ना वो, सही है, समझ आ गई बात की? ओके, मैं यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, रिकॉर्डिंग को मैं स्टॉप करता हूँ और फिर न्यूरल नेटवर्क इसका कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है।